नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Government Education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके madhya pradesh police constable के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अच्छा है तो अच्छे से क्वेश्चन को समझिएगा पहले। बहुत से लोग जो है वो क्वेश्चन को बिना पढ़े जो है वो ऑप्शन को देख के आंसर लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस ये हमारा थर्ड लेक्चर है। इससे पहले के अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो। तो चलिए हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर कि प्रसिद्ध हाथ से बुनी ही चंदेरी साड़ियाँ किस जिले में हैं, किस जिले से संबंधित रखती हैं, ये कहाँ पर बनाई जाती हैं। तो ये क्वेश्चन मैंने पोस्ट भी किया था। तो शुरुआत में बहुत से लोगों ने जो है वो ये गलत आंसर भी लगा दिया था। तो यहाँ पर जिला पूछा गया है, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि क्वेश्चन को जो है आप अच्छे से पढ़ा करें, समझा करें, क्योंकि वहाँ पर आपको मौका नहीं मिलेगा दोबारा सुधारने का। अगर आपने आंसर लगा दिया और आप लगा के जो है वो वहाँ से आ गए और फिर बाद में आपको जो है वो क्वेश्चन में कन्फ्यूजन होती है तो गलत क्वेश्चन हो जाता है आपका। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन क्या दिए हुए हैं, चंदेरी जिला, गुना जिला, शिवपुरी जिला, अशोकनगर जिला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चंदेरी दरअसल साड़ियाँ जो है चंदेरी में स्थान है अशोकनगर में, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो क्वेश्चन हो जितने भी एमसीक्यूज हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें, क्योंकि आपने थोड़ी तो पढ़ी है, आसान सा क्वेश्चन है देखा जाए वैसे तो चंदेरी की साड़ी है, जाहिर से बात है चंदेरी में, पर आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन बहुत से ऐसे दिए होंगे कि जिन्होंने जो है पहला ऑप्शन लगा दिया होगा। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि हमेशा ही आपसे कि क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि चार ऑप्शन आपके पास दिए रहते हैं वहाँ पर और आपको कन्फ्यूजन हो जाती है। तो जब तक आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको जो है वो कन्फ्यूजन रहेगी और आपको गलत जो है वो आंसर लगा सकते हो। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। ये जो है वो चंदेरी जो साड़ियाँ हैं अशोकनगर में है, और चंदेरी का किला पूछा जाता है। चंदेरी का किला जो है वो किसके द्वारा बनवाया गया था ये पूछा जाता है, तो राजा नरेश कीर्तिपाल के द्वारा जो है वो ये बनवाया गया था, याद रखना है आपको। और जो अशोकनगर है दरअसल दो नदियों के बीच में स्थित है। कौन कौन सी नदियां हैं ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। एक तो हो गई सिंध नदी और दूसरी हो गई बेतवा नदी। ओके, तो दोनों ही आपको याद रखना है। जो चंदेरी का किला है उसमें जो है वो खूनी दरवाज़ा है, जौहर कुंड है, जहाँ पर जो है वो 800 राजपूत रानियों ने जो है वो जौहर किया था, बाबर ने आक्रमण किया था तब। और हवा महल, नौखंडा महल, ये सब जो है वो कीर्ति चंदेरी के किले में है। तो इन सभी को आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर, यदि अभी तक आपका खून खोल नहीं उठता है तो क्या आपकी नसों में पानी बहता है? ये कथन जो है वो किसके द्वारा कहा गया था, ये कहा है। तो ऑप्शन है यहाँ पर रानी दुर्गावती, तात्या टोपे, यशवंत राव होलकर या चंद्रशेखर आज़ाद। तो ये दरअसल जो है वो किसके द्वारा कहा गया था? चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा कहा गया था कि यदि अभी तक आपका खून खोला नहीं, खोल नहीं उठता है तो क्या आपकी नसों में यह पानी बहता है? ठीक है, तो चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म जो है वो झाबुआ के भावरा स्थान पर हुआ था, झाबुआ में भावरा है वहाँ पर। और इनके बचपन का नाम पूछ लिया जाता है तो बचपन का नाम था चंद्रशेखर सीताराम तिवारी, चंद्रशेखर सीताराम तिवारी। और दरअसल जो है आज़ाद जो है ये उन्होंने खुद को नाम दिया था कि मैं आज़ाद हूँ। और जो है इनकी, इन्होंने अपने आप को सूट कर लिया गया था कहाँ पर? इलाहाबाद। इलाहाबाद जो है अब प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। अल्फ्रेड, अल्फ्रेड पार्क में, जो कि इलाहाबाद अब प्रयागराज में है, तो अल्फ्रेड पार्क में जो है इन्होंने खुद को सूट कर लिया गया था पिस्टल से। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। रानी दुर्गावती की बात की जाए तो ये जबलपुर से संबंधित है। यहाँ पर रानी दुर्गावती संग्रहालय हुआ, समाधि हुआ, ये सब जो है वो जबलपुर में है। तात्या टोपे की जो है वो फांसी कहाँ पे दी गई थी? तो शिवपुरी में दी गई थी। तो इसे भी काफ़ी पूछ लिया जाता है, तो शिवपुरी में दी गई थी तात्या टोपे को फांसी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, चरण पादुका नरसंहार, इसको मध्य प्रदेश के जलियांवाला बाग नरसंहार के रूप में जाना जाता है, यह किस जिले में हुआ था? ऑप्शन है यहाँ पर रीवा, सागर, छतरपुर, सतना। तो इसका आंसर हो जाएगा छतरपुर में ये जो है वो चरण पादुका नरसंहार, जिसे हम जलियांवाला बाग नरसंहार के रूप में जाना जाता है मध्य प्रदेश की। और ये कब हुआ था? 1930 में हुआ था, जब असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा किया जा रहा था, तो उस समय जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे तो अंग्रेजों द्वारा जो है उनको गोलियां चला दी गई थी और मध्य प्रदेश के छतरपुर में जो है वो एक तरीके से जलियांवाला नरसंहार के रूप में जाना जाता है चरण पादुका नरसंहार। अगर आपसे देखिए जलियांवाला नरस हत्याकांड आपसे पूछ लिया जाए तो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था अमृतसर में, याद रखना है इसको आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश में मानसून के जाने के बाद होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? जब मानसून चले जाते हैं तो उसके बाद फिर से वर्षा होती है एक तरीके से, तो उस वर्षा को क्या कहा जाता है? देखिए मैसुआ, काल वैशाख, बरदौली, छेरा और माठवा, मावठा, मावठा। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा मावठा कहा जाता है, डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। तो मावठा, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है कि शीत ऋतु में लौटने वाली मानसून को होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है, यानी शीत ऋतु में जब लौटने वाले मानसून होते हैं तो उन वर्षा को क्या कहते हैं? तो मावठा कहते हैं। ग्रीष्म का, ग्रीष्म में जो होती है तो इसे चौमासा बोलते हैं, यूनाला बोलते हैं, ठीक है, शियाल बोलते हैं, तो ये ग्रीष्म है और ये भी आपको याद रखना है। अधिक वर्षा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश में अधिक वर्षा कौन से महीने के बीच में होती है, तो जून से लेकर नहीं सितंबर के बीच में जो है वो अधिक वर्षा होती है मध्य प्रदेश में।
औसतन वर्षा पूछ लिया तो 112 सेंटीमीटर है मध्य प्रदेश की। अगला क्वेश्चन, माता टीला बांध मध्य प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है नर्मदा, ताप्ती, बेतवा, सोन। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बेतवा नदी पर है ये माता टीला बांध। और बेतवा नदी जो है कहाँ से निकलती है? रायसेन के कुमर गांव से, रायसेन के कुमरा गांव से। ओके, कुमरा गांव से निकलती है और ये यूपी में यमुना नदी में मिल जाती है। यानी कहा जाए कि यमुना की सहायक नदी है बेतवा नदी। और अगर आपसे बेतवा नदी की सहायक नदी पूछ ली जाए तो याद रखना है दशान, सिंध और बीना, ये तीन नदियों के नाम आपको याद रखना है जो कि बेतवा की सहायक नदियां हैं। और ये नदी जो है वो उत्तर से पूर्व की ओर बहती है। माता टीला बांध को जो है वो और किस नाम से जाना जाता है? तो राजघाट परियोजना पर जो है वो ये माता टीला बांध है, जिसे हम रानी लक्ष्मी परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे जो है वो राजघाट परियोजना भी पूछा जा सकता है कि कौन सी नदी पर है, तो वो भी बेतवा नदी पर है। अगर आपसे लक्ष्मीबाई परियोजना भी पूछ लिया है तो वो भी बेतवा नदी पर है। तो ये तीनों ही चीज़ याद रखना है, माता टीला, राजघाट और लक्ष्मीबाई परियोजना। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर नर्मदा नदी से आपसे पूछ लिया है तो नर्मदा नदी पर कौन कौन से हैं? ओमकारेश्वर हो गया, इंदिरा सागर, इंदिरा सरोवर बांध हो गया जो कि पुनास खंडवा में है, ठीक है, सरदार सरोवर हो गया जो कि गुजरात में है, और चंबल पर आपको याद रखना, चंबल पर राणा, जवार और गांधी, ये तीनों ही जो है वो बांध हैं। राणा सागर बांध जो है वो चित्तौड़गढ़ में है, और जवाहर सागर जो है कोटा राजस्थान में है, और गांधी सागर बांध जो है वो मंदसौर में है। तो इन्हें भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कौन सा जिला महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के दोनों राज्यों की सीमा साझा करता है? यानी महाराष्ट्र से भी लगता है और छत्तीसगढ़ से भी लगता है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन है डिंडौरी, बालाघाट, छिंदवाड़ा और अनूपपुर। तो इसका आंसर हो जाएगा बालाघाट। बालाघाट जो है वो महाराष्ट्र से भी और छत्तीसगढ़ से दोनों राज्यों से जो है वो सीमा टच करता है। और बालाघाट से मध्य प्रदेश में देखा जाए तो लिंग अनुपात अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लिंग अनुपात जो है मध्य प्रदेश में कौन से जिले का सबसे अधिक है, तो वो भी बालाघाट का है। एक हज़ार इक्कीस जो है वो बालाघाट है, यानी एक हज़ार पुरुष पर जो है वो एक हज़ार इक्कीस महिलाओं की संख्या है। सबसे कम लिंग अनुपात जो है वो भिंड का है जो कि आठ सौ सैंतीस है, एक हज़ार पुरुष पर जो है वो आठ सौ सैंतीस महिलाएं। तो सबसे कम लिंग अनुपात पूछा जाए तो भिंड पर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, कुछ चीज़ और याद रखना है, जैसे सबसे पूर्वी जिला आपसे पूछ लिया जाता, पूर्वी जिला कौन सा हो जाएगा? सिंगरौली हो गया, सिंगरौली। ठीक है, पश्चिमी जिला पूछ लिया है तो पश्चिमी जिला जो है वो अलीराजपुर है। ठीक है, और अलीराजपुर जो है वो महाराष्ट्र और गुजरात से सीमा साझा करता है। ठीक है, और वहीं हम बात करें तो उत्तरी कौन सा है? उत्तरी जो है वो मुरैना है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। दक्षिणी पूछ लिया है तो बुरहानपुर जिला है। तो इन सभी को आपको याद रखना है। ये मैंने पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण के जो है वो जिले बताए हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर माधव राष्ट्रीय इंडिया माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित जॉर्ज कैसल का निर्माण किसने किया था?
तो ऑप्शन है यहाँ पर जीवाजी राव सिंधिया, माधव राव सिंधिया, ताराबाई राजे सिंधिया और यहाँ पर जो है ये गलत राव सिंधिया, ठीक है। दरअसल यहाँ पर ये गलत हो गया, दौलत राव सिंधिया ऐसे होना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा जीवाजी राव सिंधिया के द्वारा जो है वो ये निर्माण किया गया था। और ये कब किया गया था? 1911 में। दरअसल जो है वो ब्रिटिश इंग्लैंड के एक किंग आए थे जॉर्ज पंचम, तो जॉर्ज पंचम पे जो है वो इन्हें यहाँ पर ठहरना था, तो उन्हीं के लिए जो है ये बनवाया गया था। जॉर्ज कैसल उन्हीं के नाम पर रख दिया गया था। 1911 में जो है ये बनवाया गया था जीवाजी राव सिंधिया द्वारा। और यहाँ पर आपसे पूछा भी, ऐसे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि जो जॉर्ज कैसल है वो कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है शिवपुरी में है। और कौन से राष्ट्रीय उद्यान में है, तो माधव राष्ट्रीय उद्यान में है, ठीक है। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर हो गया? शिवपुरी में हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर हीरा भूमिया का मेला जो है वो कहाँ पर आयोजित किया जाता है? गुना, ग्वालियर, रीवा, उज्जैन। इसमें काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होती है, कहीं पे आपको गुना भी आंसर मिल जाएगा, कहीं पे आपको ग्वालियर मिल जाएगा, पर आपको याद रखना है ये जो है वो ग्वालियर में है लगता है, और इसे हम हीरा मन बाबा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है, ग्वालियर में जो है ये लगता है, ग्वालियर के जो आसपास के क्षेत्र हैं, हीरा भूमिया का मेला या हीरामन बाबा का मेला, ठीक है, याद रखना है। देखिए गुना, अब हम बात करते हैं कि बाकी और जितने भी मेले हैं उनसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कौन-कौन से मेले जो है वो कहाँ पे लगते हैं। जैसे महामृत्युंजय का मेला, महामृत्युंजय का मेला कहाँ पे लगता है? रीवा में लगता है। उज्जैन में जो है वो कुंभ का मेला लगता है, जिसे सिंहस्थ नाम से जानते हैं। नागा जी का मेला आपसे पूछ लिया है तो कहाँ पे लगता है? मुरैना में लगता है। और मुरैना में कहाँ पर? पोरसा में। सबसे नागा जी का मेला दरअसल यहाँ पर सबसे पहले जो है वो जो पालतू जानवर हुए, बंदर हुए, तो इनको बेचा जाता था। और आगे बात की जाए तो संत सिगाजी का मेला आपसे पूछ लिया तो खंडवा। तेजाजी का मेला जो लगता है वो कहाँ पे लगता है? गुना में लगता है, ठीक है। तेजाजी का मेला गुना पे लगता है। कान्हा बाबा का मेला, कान्हा बाबा का मेला जो है कहाँ पे लगता है? तो हरदा में। कान्हा बाबा का मेला हरदा में। पीर बुधन का मेला जो है वो शिवपुरी में लगता है। और जोगेश्वरी का मेला जो है वो अशोकनगर में लगता है। तो इतने मेले हैं, वहीं से आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश सरकार ने तुलसी सम्मान किस वर्ष शुरू किया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ इक्यासी। तो आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ तिरासी से लेके नहीं उन्नीस सौ चौरासी के बीच में शुरू किया गया था, यानी इसका आंसर हम लगाएंगे 1983 में। ओके, तो क्योंकि शुरू यहाँ से किया है तो इसीलिए हम इसको प्रेफर करेंगे आंसर को, ठीक है। तो दोनों अगर आपसे दी दिए जाएँ तो 1983 लगाना है, वैसे आपको दोनों नहीं दिए जाएंगे, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि 1983 से 84 के बीच में अगर दोनों दिए जाएँ तो 1983 लगाना है। तुलसी सम्मान, ठीक है, इसमें जो है 2 लाख रुपए की राशि दी जाती है। और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? जो आदिवासी लोग हुए, परंपराएं, कलाएं हुई, तो उनके क्षेत्र में जो है ये दिया जाता है तुलसी सम्मान।
नेक्स्ट है यहाँ पर भोपाल में राज्य लघु वनोपज महासंघ की स्थापना कब की गई थी? तो जो राज्य लघु वनोपज महासंघ की स्थापना ऑप्शन है यहाँ पर उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियासी। तो ये की गई थी उन्नीस सौ चौरासी। इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मलाजखंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? ऑप्शन है यहाँ पर ग्रेनाइट, लिग्नाइट है, ग्रेनाइट, लिग्नाइट, कॉपर, हीरा, लोहा से। तो आप सभी को पता होगा मलाजखंड जो है दरअसल ये कहाँ पर बालाघाट में पड़ती है और वहाँ पर जो है वो कॉपर की उत्पादन क्षमता ज़्यादा है, उत्पादन खनिज वहाँ पर मिलता है। और बात की जाए तो जो मलाजखंड है दरअसल इसका प्रोजेक्ट जो है वो कब स्थापित किया गया था? तो 1982 में स्थापित किया गया था। आपसे पूछा जा सकता है कि जो मलाजखंड तांबे की खाद है खनिज उत्पादन की, तो उसका प्रोजेक्ट जो है वो कब स्थापित किया गया था? तो 1982 में किया गया था, याद रखना है आपको। और कुछ चीज़ें और बताना चाहूँगा, जैसे हीरा है तो ये पन्ना जिले में पाए जाते हैं, ठीक है, पन्ना जिले में। और मैग्नीज, मैग्नीज जो है ये कहाँ पर पाया जाता है? ये बालाघाट और छिंदवाड़ा का जो क्षेत्र है वहाँ पर पाया जाता है। लोहा एस की बात करूँ तो ये मंडला हुआ, जबलपुर हुआ, तो इस क्षेत्र में पाया जाता है। बॉक्साइट, बॉक्साइट जो है वो एल्यूमिनियम का अयस्क होता है जो कि जबलपुर और कटनी इन स्थानों पर जो है वो बॉक्साइट पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पहला राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन था? ऑप्शन है राकेश बंसल, अजीत रायजादा और एन बी लोहनी और लोहानी और बसंत प्रताप। <clears throat> तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए यहाँ पर पहला जो राज्य निर्वाचन आयुक्त पूछा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा एन बी लोहानी, ये जो थे। और जो राज्य निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था तो ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो एक फरवरी को 1994 को हुआ था। तो ये पीएससी के आपसे आपसे पूछा जा सकता है और कांस्टेबल में ऐसा नहीं, ज़्यादा डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, बस प्रथम जो है वो आपसे पूछा जाएगा कि नार राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन था, तो एन बी लोहनी था। और अभी प्रेजेंट में कौन है, तो प्रेजेंट में जो है वो अभी वर्तमान में जो है वो बसंत प्रताप सिंह है, ठीक है। तो बसंत प्रताप सिंह ये वर्तमान के हैं और पहले हो गए एन बी लोहनी। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ऑप्शन है यहाँ पर न्यायमूर्ति संजय यादव, न्यायमूर्ति मोहम्मद रफ़ीक, न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह, न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबड़े। बोबड़े है यहाँ पर, ये बोबड़े हो गया है दर्शक, बोबड़े। तो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश पूछे गए हैं, तो ये हैं मोहम्मद रफ़ीक, न्यायमूर्ति मोहम्मद रफ़ीक, याद रखना है। इससे पहले कौन थे? संजय यादव थे। और जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं इनको जो है वो शपथ कौन दिलाता है? तो राज्यपाल दिलाता है। और राज्यपाल कौन है मध्य प्रदेश का? आनंदीबेन पटेल, ठीक है, याद रखना है। पहले कौन थे मुख्य न्यायाधीश मध्य प्रदेश के? तो एम हिदायतुल्ला थे, आप सभी को पता होगा। इसका जो सी ऑप्शन है वो है। और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आपसे पूछ लिया जाए तो शरद बोबड़े हैं, ठीक है, याद रखना है। हाई कोर्ट जो है वो हाई कोर्ट का जो आर्टिकल रहता है 214 रहता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। और वर्तमान में जो पूरे भारत में अगर आपसे हाई कोर्ट पूछ रहे हैं कि वर्तमान में पूरे हाई कोर्ट कितने हैं, तो 25 हैं, ठीक है, 25 हाई कोर्ट हैं भारत में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, हाल ही में किस जिले पर बुद्ध जम्बूद्वीप पार्क की स्थापना की गई? ऑप्शन है भोपाल, इंदौर, विदिशा, रायसेन। तो जम्बूद्वीप पार्क की जो स्थापना है ये की गई रायसेन में। इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स की दृष्टि से, ठीक है। हाल ही में किए गए तो रायसेन में, रायसेन में आपको पता होगा सांची है, तो वहाँ पर जो है स्थापित किया गया है और ये देश का पहला है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सांची के स्तूप की बात करें तो सांची की स्तूप ये रायसेन में पड़ते हैं और इसको जो है वो 1989 में जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया। और भीमबेटका भी जो है वो रायसेन में पड़ती हैं, जिसको जो है वो 2003 में यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। और भीमबेटका में अभी हाल ही में विश्व के सबसे पुराने जीवाश्म फॉसिल पाए गए, फॉसिल, ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। उसका नाम क्या था? डिकिनसोनिया नाम है। तो उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, करंट अफेयर्स पर आप देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि हाल ही में मध्य प्रदेश में भारत की पहली हॉट एयर बलून सफारी किस स्थान पर शुरू की गई? ऑप्शन है यहाँ पर कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। तो हॉट एयर बलून सफारी ये शुरू की गई बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान राष्ट्रीय उद्यान में। इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान दरअसल जो है ये उमरिया में है। इसको जो है वो 1968 में जो है स्थापित किया गया था नेशनल पार्क के रूप में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान को, याद रखना है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा है, इसे भी आपको याद रखना है। और इसका जो है एक शुभंकर है, भारत का एकमात्र जो पहला जो नेशनल पार्क है जिसका शुभंकर है भूर भूरा सिंह, तो ये भी काफ़ी पूछ लिया जाता है, जिसका जो है रोहन चक्रवर्ती ने जो है वो उसका डिजाइन किया गया है। तो उसमें जो है बारह सिंह है दरअसल उसका नाम जो है वो भूरा सिंह दिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर मध्य प्रदेश कराटे एसोसिएशन की स्थापना कब की गई? ऑप्शन है यहाँ पर उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ तो फर्स्ट ऑप्शन है उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ निन्यानवे। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन, तो 1979 में जो है वो कराटे एसोसिएशन की स्थापना की गई थी मध्य प्रदेश में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर ऐशबाग स्टेडियम मध्य प्रदेश के किस जिले में है? भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर। तो आसान सा क्वेश्चन है ये तो, ये दरअसल भोपाल में की गई, इसका आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। आपसे ये पूछा जा सकता है, थोड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है कि ऐशबाग स्टेडियम जो है तो इसमें कौन सा खेल खेला जाता है, क्रिकेट या हॉकी या और कुछ? तो ये जो है वो हॉकी का है, ठीक है, हॉकी का है जो ऐशबाग स्टेडियम है तो हॉकी का है। ग्वालियर में दरअसल जो है वो किसका है? ग्वालियर में जो है वो रूप सिंह स्टेडियम है जो कि क्रिकेट का है। इंदौर में हो गए होलकर स्टेडियम हुआ, नेहरू स्टेडियम हुआ, फारसी क्लब हुआ, तो ये इंदौर में स्थित हैं। जबलपुर की बात की जाए तो जबलपुर में जो है वो पंडित रविशंकर शुक्ल स्टेडियम है, तो ये जबलपुर में है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आपके लिए क्वेश्चन है कि जो ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम है वो मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले में पड़ता है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए, आपको पता हो तो। अगला क्वेश्चन है आदित्य जोशी जो है वो किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है यहाँ पर क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन, कराटे। दरअसल ये अभी हाल ही में जो है वो चर्चा में रहे थे, तो ये दरअसल जो है वो आदित्य जोशी जो है वो बैडमिंटन से संबंधित हैं। इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। और ये मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले में इनका जन्म हुआ था? तो धार ज़िले में, ठीक है, धार ज़िले में जो है इनका जन्म हुआ था। और इन्होंने जो है वो विश्व जूनियर रैंकिंग में जो है वो फर्स्ट स्थान जो है वो प्राप्त किया था। तो याद रखना है आदित्य जोशी जो है वो क्रिकेट से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सरू मारू गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? सीहोर, विदिशा, अलीराजपुर, बुरहानपुर। तो सरू मारू जो है ये दरअसल सीहोर में पड़ती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा <clears throat> ए ऑप्शन। और सीहोर में आपको पता हो तो भोपाल शुगर मिल है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि शरू मारू जो गुफाएं ये दरअसल जो है वो कौन से धर्म से संबंधित हैं? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, यानी बौद्ध की गुफाएं हैं ये, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर गांधी सागर बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है? तो ऑप्शन है यहाँ पर नर्मदा, चंबल, बेतवा और ताप्ती। तो अभी जस्ट मैंने इसी वीडियो में आपको बताया था सभी जितने भी चंबल पे हुए, नर्मदा पे हुए, बेतवा पे हुए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गांधी हुआ, जवाहर हुआ, ठीक है, गांधी सागर हुआ, जवाहर सागर हुआ, राणा सागर हुआ, तो ये सब जो है वो चंबल पे ही हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। मध्य प्रदेश की पहली परियोजना है जो चंबल नदी परियोजना है, ठीक है, याद रखना है आपको। इसकी आधारशिला जो है वो किसके द्वारा रखी गई थी? गांधी सागर बांध की पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है वो इसकी नींव रखी गई थी। इंपॉर्टेंट है, 1954 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। और मध्य प्रदेश और राजस्थान जो है वो इसमें जो है वो पार्टिसिपेट है, एक तरीके से इसका यूज किया जाता है मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में। ओके, तो ये थे ट्वेंटी क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो रिस्पॉन्स करें, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए बेहतरी से बेहतर से बेहतर जो है वो कंटेंट प्रोवाइड कराने की कोशिश करूं और आपका जो है वो सिलेक्शन में अहम भूमिका निभा सकूं। ओके, तो जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में एक बेल आइकन बन के आएगी उस पर भी क्लिक कर लीजिएगा, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.